नमस्कार दोस्तों, इस वक्त हम Samastipur से 8 से 9 किलोमीटर की दूरी पे हैं। यहाँ पे जो है water park खुल रहा है भाई। Water park जो है अब आपको बेगूसराय या पटना या मुजफ्फरपुर अलग अलग शहरों में जाने की ज़रूरत नहीं है। अब Samastipur से मात्र जो है Samastipur सिटी से जो है 8 से 9 किलोमीटर की दूरी पे Musrigharari के नज़दीक, Musrigharari से जैसे ही आप जो है दलसिंहसराय वाली रास्ता में एक किलोमीटर से डेढ़ किलोमीटर आगे बढ़ेंगे तो एचपी पेट्रोल पंप है, उसके जस्ट जो है दाहिने से जो है पेट्रोल पंप के दाहिने से जो आपको जो है एक रास्ता निकलेगी, वो जो आप अगर देखेंगे तो एनएच से ही, एनएच अट्ठाईस से ही आपको नज़र आ जाएगी। Water park का जो है पूरा लोकेशन आपको नज़र वहाँ से आ जाएगा। यहाँ कुछ ही दूरी है, बस आप दस दो से तीन मिनट चलेंगे पैदल तो यहाँ पहुँच जाएंगे। और यहाँ के बारे में आपको बता दें तो बेहतर से बेहतर क्वालिटी की जो है पूरी सारा चीज़ बन गया है। और बता भाई इस तरफ आप देख सकते हैं जो वेव का होगा, इसमें जो है लहर जिसे कहते हैं भाई, पानी जो है वो एक फीट से लेके जो है आठ से नौ फीट की यहाँ पर हाइट है। और यहाँ पे भाई पानी का जो गहराई है लगभग देख रहे हैं जो भाई हाइट है, तो उसी तरीक़ा से पानी दिया जाएगा जिससे किसी को नुकसान ना हो, लेकिन फुल मज़ा आने वाला है। क्योंकि आपको सामने देख रहे हैं वो सबसे मेन स्लाइडिंग जो है आकर्षण का केंद्र बना हुआ है, वो वो जो है ना आपको जो है एन एच अट्ठाईस से ही आपको दिख रहेगा। भाई इस water park की चर्चा जो है पूरे बिहार में हो रही है, क्योंकि ये Samastipur का एक मात्र ऐसा water park है जो कि इतना ज़्यादा स्पेस में बनाया गया है। अरे भाई क्या बताएं, वेव का भी जो काम है ना बहुत ज़ोर शोर से चल रहा है, लगभग जो है काम क्लियर हो जाएगा। यहीं पे भाई ठेकेदार साहब हैं जो कि वेव का काम देख रहे हैं। आपका शुभ नाम क्या हो गया?
ईश्वर चंद पासवान।
और आप ये जो वेव का जो बन रहा है, ये पूरा लहर जो बनेगा, जो लोग मस्ती करेंगे उसका चीज़ देख रहे हैं।
हाँ, ये अगले पंद्रह अप्रैल तक फाइनल देंगे हम।
अच्छा, कितना दिन में ये बना के तैयार कर देंगे? मतलब ये जो वेव का जो है ये पंद्रह तारीख तक कंप्लीट कर देंगे पूरा,
हाँ, वेब का तो पहले हो जाएगा, होली से पहले कर दूंगा।
होली से पहले, यानी होली से पहले जो यहाँ एकदम वेव चालू हो जाएगा।
वेब चालू हो जाएगा। हाँ,
यहाँ में लगभग लगभग कितना काम हो गया है?
इस पचहत्तर परसेंट हो गया, बाकी है।
लगभग जो एक यानी पच्चीस परसेंट बाकी है बस। कम पहले हो जाता है तो अच्छा रहेगा, लोग शहर शहरवासियों के लिए अच्छा रहेगा क्योंकि आके जो है आनंद ले सकते हैं।
अच्छा रहेगा। हाँ, पब्लिक को बहुत अच्छा रहेगा, जो मज़े लेंगे मज़े।
अच्छा, अभी तक कहाँ कहाँ काम किए हैं ऐसा?
अच्छा, ऐसा काम जैसे पटना में मैंने किया, जालंधर में किया, पंजाब में, मध्य प्रदेश में।
जी, अच्छा, हाँ, अलग अलग जगहों पे किए हैं।
हाँ,
और अपने Samastipur में काम करके कैसा लग रहा है?
यहाँ पहली बार आया हूँ, कोई चीज़ की प्रॉब्लम नहीं है, मस्त।
हाँ, नहीं तो कहते हैं ना बिहार जाएंगे, Samastipur में जाएंगे ऐसे।
डर लगता था मुझे बिहार से, मैं बिहारी हूँ, लेकिन बिहारियों से डर लगता था, लेकिन आके पता चला कि बहुत अच्छा,
हाँ हाँ हाँ, एकदम पूरा सही है और काम करने दे रहे हैं, मजा से कर रहे हैं सभी।
हाँ, मज़े से कर रहा हूँ।
जहाँ पे चेंजिंग रूम बन रहा है भाई, चेंजिंग रूम भी जो है बहुत अच्छा खासा होने वाला है, क्योंकि अलग अलग water park में देखे होंगे कि इस प्रकार का चेंजिंग रूम है। लेकिन यहाँ पे आ, हमारे मुंशी जी हैं और ये देख रहे हैं सारे कामों को इधर। और अच्छा, लगभग जो चेंजिंग रूम भी कंप्लीट हो जाएगा कितने दिनों में लगभग अंदाज?
ये हम लोग का सर टारगेट है मालिक लोग का सो पंद्रह बीस दिन में एकदम कंप्लीट करने।
यानी पंद्रह बीस दिन कहा जाए तो अप्रैल में लगभग लगभग शुरू हो जाएगा काम।
जी जी हम लोग अप्रैल मतलब बीच या लास्ट में हम इसका ओपनिंग करेंगे।
यानी चेंजिंग रूम का भी जगह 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 जो देख रहे हैं, बहुत सारे सारे जगहों पे गए हैं, जैसे अलग अलग water park में, तो वहाँ पर थोड़ा कम जगह रहता है, लेकिन यहाँ पे देख रहे हैं जो काफ़ी बड़ा जगह है।
जी।
और जी
हमारा सर बिहार का दूसरा water park है क्षेत्रफल के हिसाब से, पहला आपका गया है और दूसरा Samastipur में है।
हाँ, जो सभी लोगों को लुभाता है, सबसे मेन यही लग रहा है। उसके बाद उस तरफ भी देखेंगे, यानी सारी चीज़ों एक से बढ़ के एक है। उधर स्लाइडिंग है, फिर उधर जो लाइव डांसिंग है, नहीं, और उस तरफ जो है वेब बन रहा है, वेब भी लगभग सबसे पहले वेब कंप्लीट हो जाएगा लगता है।
जी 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 बे बे वेब कंप्लीट हो जाए।
जी आ, आ, एक और भैया हैं, उनसे बात करेंगे। आपका शुभ नाम क्या हो गया?
विकास।
विकास, जो, जो कि मैनेजिंग करते हैं, यहाँ का मैनेजिंग देख रहे हैं। अच्छा, जैसे वेब का जो है काम लगभग कंप्लीट हो गया।
वेब पूल आपका कंप्लीट है, सिर्फ टाइल्स वगैरह लग रहा है, वो आपका कंप्लीट है।
हम्म
रेन टाइल्स भी कंप्लीट है, सिर्फ टाइल्स लगना है।
जी
डब्ल्यू पी एस आपका लगभग कंप्लीट है।
हाँ, एक और उधर जो टावर जो, हाँ
एक फोर्टी हाँ वो फोर्टी फीट का टावर बन रहा है।
चालीस फीट,
जी, उसी के लिए वो जो आप देख रहे होंगे ये पिलर वगैरह रखा हुआ वो खड़ा होगा।
हाँ, ये तरफ जो एक कुआं बना हुआ है उसमें जो है ऊपर से जो स्लिप करेंगे तो ये नीचे आएंगे।
हाँ जी जी, वो भी आपका दस दिन में कंप्लीट हो जाएगा वो।
दस दिन में ही कंप्लीट हो जाएगा।
जी।
लोग कहते हैं जो महीनों सालों लग जाएगा, लेकिन ऐसा
नहीं नहीं, क्रेन वगैरह लगा हुआ है, सारा काम कंप्लीट है, सिर्फ खड़ा करना है उसे। आप फिटिंग।
यानी सारा काम जो है हो गया है, केबल जो है पूरा सिस्टम सारा हो गया है और बस सारा जो है नट बोल्ट टाइट होगा और उसके बाद जो है दस या पंद्रह दिन, यानी कहा जाए तो आ, अप्रैल, अप्रैल जो है लास्ट यानी मिडिल, यानी पंद्रह से बीस या तीस हो जाए, लेकिन शुरू हो ही जाएगा। और आप इस गर्मी का लुत्फ उठा सकते हैं अपने Samastipur में, वो भी Musrigharari के पास। तो यहाँ देर ना करेंगे और वीडियो को शेयर करेंगे, क्योंकि यही वीडियो जो है ना दोस्तों तक जाएगा, लोगों तक जाएगा, तो जानकारी जो है पूरा मिलेगा भाई। और बताते चले, इस तरफ भी आप देखेंगे तो जगह की बात करें लोकेशन तो काफ़ी जो बड़ा जगह है, क्योंकि हम water park गए हैं, दो तीन water park घूमे हैं, लेकिन इतना बड़ा जो है ना स्पेस नहीं देखे थे। और यहाँ जो लोग का जो जमावड़ा होगा, लोगों का भीड़ होगा, उनके भी ठहरने के लिए जो है उचित व्यवस्था किया गया है। चाचा जी हैं जो कि जिनका ज़मीन भी इसमें इस जो water park में आया है तो दिए हैं। और इस एरिया में जो है, अच्छा कितना ज़मीन लगभग दिए हैं water park के लिए?
water park में दिए हैं दो एकड़ दिए हैं ज़मीन।
दो एकड़ आपका है।
आप आपको मेरा है।
अच्छा, दो एकड़ मतलब लीज में है या कैसे करके?
लीज में है।
लीज में है, यानी कितने सालों का लगभग?
लीज उनतीस साल का है।
उनतीस साल का फिक्स है।
फिक्स है।
अच्छा चलिए, बहुत अच्छा। लेकिन लग रहा होगा जैसे आपके ऐसे ऐसे लोग रहेंगे तो जिला में बाहर से लोग आएंगे, कंपनियां बैठाएंगे तो बहुत अच्छा से रहेगा, नहीं?
अच्छा सा रहेगा।
क्योंकि आप योगदान दिए हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात ये है कि चाचा ने योगदान इतना बड़ा दिया क्योंकि अपने जगह को दिया और वहाँ पे जो water park बनेगा, और ये शायद ही कोई लोग दिखा पाए होंगे जो किनका ज़मीन गया है। कि होता है ना क्या कि जो लोग नहीं जान पाते हैं जो कैसे कैसे,
नहीं पहले मैं दिया इसके बाद अगल बगल का सबका दिलवाए मशीन।
और मतलब कुल मिला के लगभग कितना ज़मीन में बन रहा होगा?
ज़मीन यही चार एकड़ में चार बीघा का एकड़ में।
चार बीघा। आप समझ सकते हैं एक बीघा में जो बीस कट्ठा होता है और आप कितने कट्ठा में ये जो water park बन रहा है आप इससे गुना कर सकते हैं, नहीं?
चार बीघा। बीस कट्ठा होता है। चार बीघा में बन रहा है चार बीघा में।
अच्छा, और आपका घर यहाँ लोकल में ही हुआ,
बगल में हो गया बखरी बुज़ुर्ग।
बखरी बुजुर्ग, और ये बखरी बुजुर्ग में ही जो है water पार्क है।
बखरी बुज़ुर्ग में बखरी बुज़ुर्ग में water park बन रहा है।
अरे भाई ये Samastipur वालों के लिए जो है ना बहुत बड़ा योगदान रहा और आपको धन्यवाद देना चाहेंगे क्योंकि आप ऐसे ऐसे लोग रहेंगे आपके जैसे जैसे तो इस तरह का कार्य जो है Samastipur में होता रहेगा। नहीं जो Samastipur का इकलौता water park है, या ये वीडियो कैसा लगा आप लोगों को कमेंट करेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद।